अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजी और साथ में घंटी तो दबाना बिल्कुल भी नहीं बूलना आउच क्या मुझार है रहा है पॉर अच्छा फिल होता है क्या है तो का यह है क्या है यह मतलब राव लोग नास्ते में देंकर रहे ह Penalak यह लेकिवर यू करतें बच्चे से लेके बड़े से लेकिए जो कुझ धितकी आपे ओटा थेखा़ क्या होआ करोद्स में में कैसा इसे कित कह कुछ खतम होता है कुछ बिमारी दूर होती है क्या है कुछ समझ के बार क्या है यह लेकिन मज़ा हाता है क्या फेलिंग पहले ख़बर की बात करते और आप लोगो बता रहते दा इंपॉसिबल जी हां यहां पे वीवो अपना एक अक ऐसा स्माटफोन लांच कर रहा है MWC 217 जाहां पर पहले वर्लड का जहां पर वहां पर वहां पर उन लोगों का इसीया का जो होगा सबसे पहला स्मार्टफोन पर वीव अपना लांच करेंगा जिसके अंदर पर ऑप्टिकल फिंगर्पिंट स्कैनर देखने को मिलेगा यह वीडियो आप देख सकते हैं यहां पर यह प्रूफ है जहां पर दिखाया रहे है कि एक परसन उसको जो वह फिंगर्पिंट टू करके को स्मार्टफोन जो वह लांच कर दिया के अंदर और क्योंकि यह इतने अची नहीं तो टाइम पस कर रहा हूं है तो यह यह जो फोन उन्हें लांच किया साड़ेशार रुपे की प्राइस रखिए आप 500 रुपय डालके रेड्मी फोर नहीं लेना और भी कुन सा यह जो फोन आता और यूरे का भी घज़ा दालके ने ले सकते पांच एक हज़र करके अप रेड्मी फोर नहीं ले सकते और एक हज़र कम करके अब सेंसु का होराजन भी नहीं ले सकते तू यहां पर यह जो फोन इसके अदर आपको 5 फींच की डिस्पें मिलते 2GB की श्टो सकते हैं उनने कुछ लीक्ट किये और इसके अंदर भी प्रूफ हो रहा है कि Motorola का G5S प्लस आएगा उसमें में डूल रियर कैमेरा जो देखने को मिल सकते हैं और यहां पर उनने जब स्पैसिफिकेशन भी लीक्ट करी है यहां पर कुछ बैटरी के पैसेटी दिखा रही है और 3068 देमिज की हो सकती है मेरे सबसे कम लगी रही मुझे और साथ में प्राइजिंग की बात करें तो 19,000 से 20,000 रुपीज की आसपास यह फोन जो हो सकता है इस फोन में में जब वह 5.5 इंच की फूल इस्टी की डिस्पे देखते हो को मिले कि और स्नैप्रेगन का 660 प्रो से फिला बता रहे हैं कि OnePlus 5 हमें जो अभी तो फिलान के लिए आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है अगर आपको ऑनलाइन पचेस करें तो 27 जून से Amazon के पर यह ओपन से जरी आपको मिल सकता है अगर आपको ऑफलाइन मार्केट में चाहिए तो आप लोगों को बता रहे तो आज आप जो वो डेली के अंदर कहीं पे भी जा सकते हैं लेकिन इनकी पॉपफ इवेंट वाले श्टोर होते हैं आप वहाँ पर जाके इसको पचेस कर सकते हैं और यह एंडर्स आपको OnePlus की वेबसेट में मिल जाएगा उसके बाद 24 तारी को आपको बैंगलोर और चैन्नाई के इनकी पॉपफ श्टोर में आपको यह फोन मिल सकता है और फाइनली यहां पर 25 तारी को आपको यहां पर जो हाइदराबाद के नदर यह फोन जो मिल सकते हैं तो यह जगाओ पर यानिकी लिमिटेट प्लेस के उपर आपको OnePlus के फोन आफ्लाइन मार्केट में मिल सकते हैं व यहां पर एक और ऐसा स्मार्टफोन है लफी के नाम से जाना जा रहा है जहां पर यह जो फोन है इमेजिस देखेंगे पूरा सेम तुसिम जो नोकिया 3310 का क्लोन है लेकिं इंट्रेस्टिंग बात है कि यह आपको सिर्फ 600 रुपे में मिल सकता है जिया 600 रुपे में उन्हो पूरी बात नहीं है लेकिन नोकिया नोकिया होता है और क्लोन क्लोन होता है लेकिन अभी तक क्या सबसे चीपिस क्लोन जो आया है वो यह फोने नोकिया का लफी तो Android Oreo जी हां हम सभी लोगों को पता है कि Android 8 का जो अपकमिंग वर्जन आएगा उसका कुछ नाम Android Oreo ही होगा हम सबी लोगों को यही लग रहा था लेकिन यहां पर अभी कुछ रिसेंटली कुछ source code रिलिश्ट हुए तो वहां पर OC दिखा रहा था यानि कि Oreo नहीं हो सकता है कुछ और नाम होगा और Google के IOS slides हुए तो वहां पर भी कुछ OC करके दिखा रहा था अब अनफॉर्चिनेटली यहां पर बता है कि Android Oreo नहीं होगा बलकि Android oatmeal cookie होगा कुछ इस तरीके का नाम होगा जिया तो अभी तक तो फिलाल हमारे smartphone में आया नहीं बहुत कम smartphones में आया है अब यह जब version आएगा Android A का तो हमें अभी अभी से जो नाम लेना पड़ेगा वो काफी लंबा लेना पड़ेगा क क्योंकि अभी तक तो काफी चोटे नाम थे KitKat Marshmallow और Nougat आप यहां पर oat milk cookie इतना बड़ा नाम हो सकता है काफी सारे लोग अभी से disappoint हो गए अब हमें नहीं पता कि इसके actual reality जो वो क्या है फाइनली यहां पर WhatsApp पर एक बहुत ही बड़ा update जो आने वाला है जो अभी तक का मेरे सबसे बना तो major update होगा यूजरी हमें पता है कि WhatsApp के पर हम खाली documents, files यानि की pictures, videos वाइगरा जो वो send कर सकते हैं और उसे ज्यादा हम जो नहीं कर सकते हैं अब यहां पर बाता दे रहें कि आप WhatsApp के पर कोई भी type के file जो वो send कर सकते हैं जैसे कि आप images देखेंगे Xiaomi का phone purchase करना है तो आप लोगों को बता रहें तो Xiaomi Redmi Note 4, Redmi 4 और Redmi 4 है यह सारे smartphones वो Mi.com का pre-order पर पर जा चुके है यानि कि शुरू हो चुका है और आज दुपैर के 12 बचे से आप जाके जो वो purchase कर सकते है Mi.com पर आप जाके अपने account से login करिए और यहाँ पर पहले ही आपको पैसे देना पड़ेगा यह आपको पता होना चाहिए क्योंकि यह pre-order mode होता है और पांस दिन के अंदर आपके यह phone जो आपकी घर पर आ जाएगा तो फिर आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है अब यह वाला प्रोसेस भी यूज कर सकते हैं और आपको जो भी फोन पचेस करना है आप जाके जो वह कर सकते हैं कि आपको 12MP के dual rear cameras मिलेगे जो की monochrome और RGB के lens है आपको 4K video recording मिलता है आपको laser autofocus मिलता है और यहां पर आपको जो एफ 2.2 का aperture मिलता है जो मेरे सबसे इतना अच्छा aperture नहीं है आपको यहां पर 8MP के selfie camera भी जो वह मिलता है अब यह phone अगर इसकी pricing 30,000 रुपी के आसपस रखत आप यहीं पर खता होती है उम्हित करता आपको आज की टेक्निश पसंद आएगी क्योंकि भार की जो ट्राफिक है आपको पता है इसनी ज्यादा ट्राफिक है उसे चाह कम से कम आप यह आवाज जो सुन लिजेगा जी हां तो मिलता है आप से अगले वीडियो में एक नए कर दो के साथ तंद और के साथ तिलान वे अगलेख दे एंगले सीपी नए जीच वाद है